असलाम लेकुम दोस्तों कैसे आप उमेदे आप खेरे से होंगे जैसा कि आपको पता है कि दो हफते पहले मैंने अपने खेतों में सब्जियां उगाई थी बिल्कुल बंचर जमीन के अंदर जहां पे नहरी पानी भी जो था वो दस्तियाब नहीं था आज माशाल्ला मैं देखें यह देखें यह माशाल्ला यह देखें कितने प्यारी सब्जियां जो हैं वो हो रही हैं यह दो हफतों का रिजल्ट मैं आपको दिखा रहा हूं यह बड़े करीब से भी आपको दिखाऊंगा यह देखें यह देखें बिल्कुल बंचर जमीन के अंदर यह सब्जि कितनी प्यारी सब्जियां उग रही हैं कितनी प्यारी हो रही हैं ये देख ले तो प्यारे भाईयो ये देखें ये देखें ये देखें प्यारे भाईयो बस यही कहना है कि हम इतना पैसा कमाते हैं सुबा से शाम तक काम पे जाके पैसा कमाते हैं खाने पीने के लिए तो या अगर वो पैसा कमाने के बाद भी हमें खालिस चीज़ें खाने को ना मिलें केमिकल वाली सप्रेव वाली सबजें मिलें तो क्या फाइदा क्या फाइदा उस पैसे कमाने का और खाने को खाने का अभी भी देख लें कि पाकिस्तान में ओस्तुमर जो सो साल होती थी आज ओस्तुमर पाकिस्तान में जो है वो साथ साल हो गई है हर पाकिस्तानी की ओस्तुमर इस वक्त साथ साल है क्यों भाई क्योंकि हम खालिस चीज़ें नहीं खाते हम जो है और्गैनिक वेजिटेबल नहीं खाते सप्रे वाली केमिकल वाली सबजें खाते है तो याद देखो मेरा कोई इसमें महनत नहीं गई यकीन माने सिर्फ धाई सो रुपय का बीज लेके आया था जैस्ट इसमें और ये कई से मैंने क्यारी बना के अपने खेतों में बिल्कुल बंज़र जमीन के अंदर और कोई मैंने खाद वगएर इसमें नहीं डाली ये सबजें होगाई थी ये बिल्कुल खालिस हैं जो सबजें आप खाते हैं गंदे पानी में उगी होती हैं तरह तरह के केमिकल सप्रे खादें इस्तमाल होती है यार वो हमारे लिए ठीक नहीं है वो नुकसान पहुंचाती है बोड़ी को गुर्दे, जिगर, शूगर, मोटापा, दिल पर नि कितने अमराज के जो है वो सबजें बाइस बनती हैं तो खुदा के लिए अगर आपके पार थोड़ी सी भी जगा है तो आप अपने घरों में जो है वो सबजियां उगाए खाली सबजियां खाए और यह ना खाली सबजियों से जो है आप अपनी जो है वो जान छुड़ा ले इसके इलावा मैंने एक और भी यह खेतों में क्यारी बनाई थी यह काफी बड़ी थी यह देखें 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 यह द आने का मकसद होता है कि मैं आपके अंदे शोग पैदा कर दूँ कि आप भी अपने घरों के अंदे सबजियां उगाएं अगर घर में जगा नहीं तो छटों पर सबजियां उगाएं यारब तो तरह तरह के ग्रोथिंग बैग गमले भी मिल जाते हैं खालिस सबजियां खाएं या अगर आपके पास खेतों में जगाएं तो वहाँ पर खूँशियां उगाएं खुद भी खाएं अपने प्रोसी ऑपको भी दे ठीक है जो पिलकुल खालिस सबजियां यार आप भी न, अपने खेतों में, घरों पे, छटों पे, कहीं भी जगा मिलती है, तो सबजियां उगाएं, अब ये मूली, गाजर, मूंग्रे, टमाटर, हरी मिर्चे, मेथी, ये जितनी भी ये हैं, ये तो हम उगा सकते हैं सकून के साथ, तो अगर पजार में भी ये चीज़ें सो सो रुपे किलों मिल रही हैं, यहर आपका पैसा भी बचेगा, और आपको खालिस खाने को मिलेंगी, अगर आप अपने खेतों में उगाएंगे, तो बस इतनी रिक्वेस्ट हैं, प्यारे भाईयों, कि आप अपनी सब्जियां खुद उगाएंगे, पैसा भी बचाएंगे, और अपनी सहत को भी बचाएंगे, शुकरिया जी.